हरिओम मित्रों मित्रों इस वीडियो में आप सभी को कुछ प्रश्नों के अनुसार कुछ बातें बताना चाहेंगे, एक लग्न उदाहरण के अनुसार। और देखिए, आमतौर पर कई ऐसे प्रश्न हमारे पास आते हैं, जैसे ये होता है कि संतान का योग कब बनेगा, कौन से संतान यानी कितने संतान कौन से संतान के योग हैं, गर्भ धारण का सही समय क्या होना चाहिए, तो इस तरह के कुछ प्रश्न आते हैं। और इसके लिए हम कुछ उत्तर आपको देना चाहेंगे, जिसमें लग्न की व्याख्या और कुछ ग्रहों की महादशा के अनुसार जो बातें बनती हैं वो आपको बताना चाहेंगे। ये हमने एक उदाहरण बनाया है एक जन्म तिथि के अनुसार, जो एक स्त्री की डेट ऑफ बर्थ है, तो उसके हिसाब से ये लग्न बनाया है। और लग्न के ग्रह भाव यानी पहले ये आप देख सकते हैं कि जितने भी नवग्रह होते हैं इन सभी का स्थान और इसमें बारह भाव में ग्रहों की स्थिति, तो उस घर की स्थिति का भाव क्या होता है, जिसे आप यहाँ देखेंगे, पहले घर का भाव शरीर, दूसरे घर का भाव धन संपत्ति, तीसरे घर का भाव भाई बहन का योग, चौथे घर का भाव होता है बल पराक्रम, पांचवें घर का भाव है संतान पुत्र या पुत्री का योग, छठे भाव का फल है मित्र शत्रु, और सातवें भाव का फल है विवाह प्रेम संबंधी साझेदारी, और ये आठवां घर है, इसमें मृत्यु योग आयु ये देखा जाता है। नौवें घर में आप ज्ञान बुद्धि के लिए देख सकते हैं। दसवां घर आपके नौकरी, सरकारी नौकरी, व्यापार, राज्य सुख, धन लाभ, इनके बारे में बताता है। और ग्यारहवां भाव आपकी आर्थिक स्थिति, आय की स्थिति क्या रहेगी। इसके बाद बारहवां भाव आपके कर्ज, ये सब चीज़ें, विदेश यात्रा की योग, तो इनकी जानकारी देता है। और जैसे हम संतान योग का यहाँ प्रश्न है, तो इसके लिए पहले हम लग्न के पंच भाव को देखा जाता है, ये पांचवा भाव, इसको देखा जाता है कि इसमें आपके लिए संतान के कारक ग्रह योग क्या बन रहे हैं। और इसके बाद देखिए, जानकारी थोड़ी सी लंबी हो सकती है, लेकिन आप पूर्ण रूप से सही समझ के देखेंगे तो आपको सभी बातें समझ में आ जाएंगी। पंच भाव में स्थित ग्रह, जैसे जो ग्रह हैं, अगर यहाँ ग्रह नहीं है तो ये सात नंबर की गिनती आप देख रहे हैं, इसकी राशि को देखा जाता है। इसके बाद सबसे बड़ी चीज होती है कि गुरु का विचार किया जाता है। गुरु आपके कहाँ हैं? ग्यारहवें भाव में। गुरु का विचार सबसे आवश्यक होता है, क्योंकि देखिए गुरु एक ऐसे ग्रह हैं, जैसे यहाँ हमने आपको बताया, देखिए गुरु की जो महादशा होती है सोलह वर्ष की होती है, सूर्य की महादशा। देखिए लग्न में गुरु हो गए, मंगल हो गए, सूर्य हो गए, ये पुरुष कारक ग्रह योग है। चंद्र शुक्र होते हैं, जैसे ये चंद्र देख रहे हैं आप, शुक्र देख रहे हैं, ये स्त्री के कारक ग्रह योग है। तो अगर आपको मेल संतान के योग के बारे में जानना है तो गुरु और सूर्य की महादशा को देखना होता है।
तो इससे ये पता लगता है कि इनकी महादशा के हिसाब से आपके लिए संतान का योग कब बनेगा, कौन से योग महीने में आपको ट्राई करना चाहिए, ये सभी बातें निकलती हैं। क्योंकि इनके कुछ महीने जो होते हैं, जैसे पहले भी हमने आपको मित्र महीनों के विषय में जानकारियाँ दी थी कि देखिए जैसे यहाँ आप देख सकते हैं गुरु की महादशा 16 वर्ष की होती है, सूर्य की छः और अंतर्दशा हर व्यक्ति के जीवन में, यानी इनकी जो दशा स्थिति होती है तीन या चार चरण में आती है। जैसे 16 वर्ष की है तो वो दो तीन भाग में आएगी, दो तीन बार आएगी, और सूर्य की दो बार आती है। और देखिए जब इनकी दशा सूर्य की या गुरु की दशा अच्छी होगी तो वो व्यक्ति शरीर से स्वस्थ रहेगा, सुंदर रहेगा, संतान सुख, पुत्र सुख, धन वैभव, स्मृति सभी सुख प्राप्त करता है। सूर्य की महादशा अच्छी होने पर व्यक्ति शरीर का बल अच्छा रहेगा, तेज ऊर्जा शक्ति, संतान सुख से लाभ प्राप्त करेगा, हर कार्य में सफलता प्राप्त करेगा। और गुरु कमजोर होने पर या इनकी अंतर्दशा ठीक नहीं होगी तो स्त्री के लिए अगर ये समस्या है तो गर्भधारण नहीं होगा और वंश की वृद्धि उसके गर्भ से प्राप्त नहीं होती है। ये गुरु की दशा आपको बता रहे हैं। सबसे देखिए गुरु जो होते हैं ग्रहों के राजा होते हैं, यानी ये सबसे बड़े स्वामी माने जाते हैं। सूर्य जो होते हैं ये नौ ग्रहों के सेनापति होते हैं, तो इनका भी स्थान सबसे बड़ा होता है। मंगल मंत्री ग्रह में आते हैं, तो ये सब मुख्य ग्रह हैं। और संतान योग के लिए विशेष रूप से गुरु और सूर्य की महादशा जरूर देखी जाती है, क्योंकि इसकी महादशा के हिसाब से ही आप संतान का सुख प्राप्त करते हैं। देखिए गर्भ धारण के लिए अगर आप बात करें तो स्त्री के लग्न में गुरु की योग दशा कब से कब तक है, या कुंडली में गुरु का स्थान कहाँ है, किस भाव में है, सूर्य की स्थिति क्या है, गुरु की महादशा कब बन रही है, ये सभी बातें देखनी होती है। अब यहाँ मैं एक उदाहरण आपको दें तो जैसे गुरु यहाँ है, एक नंबर की गिनती है अगर आप, और यहाँ पहले भी हमने मैत्री महीने और उनके राशियों के बारे में बताया था, तो एक नंबर की राशि जो है वो मेष आती है, यानी एक नंबर की राशि मेष है। और इनके लिए गर्भधारण के महीने आप ये देख रहे हैं, तो जैसे एक नंबर पर एक नंबर की गिनती के साथ गुरु हैं, यानी राशि इनकी मेष है, एक नंबर की राशि मेष है। देखिए इनके भी ग्रह होते हैं, इन राशियों के स्वामी ग्रह भी होते हैं, लेकिन हम सिर्फ इस घर के हिसाब से देख रहे हैं, तो ये मित्र महीने इनके लिए निकल रहे हैं। और इसके इससे भी बड़ी चीज़ होती है कि जो ग्रह है, ये ग्रह जो यहाँ पर आपके बैठे हुए हैं, तो इन ग्रह का ये जो भाव है जहाँ ये बैठा हुआ है, इस ग्रह का भाव इस स्थान पर होने से क्या इनकी स्थिति अच्छी मानी जाएगी या कमज़ोर मानी जाएगी। देखिए गुरु जो होते हैं ये लग्न प्रथम भाव में, पहले भाव में गुरु है तो अच्छा रहेगा, चौथे भाव में गुरु की स्थिति है उच्च की है तो भी अच्छा माना जाएगा, सातवें भाव में गुरु की स्थिति अच्छी है तब भी अच्छा माना जाएगा, और दसवें भाव में गुरु अगर बलवान है तब भी आपके लिए संतान सुख का सबसे अच्छा योग प्राप्त होता है।
बाकी शेष केंद्र से हटकर अगर त्रिकोण में गुरु हैं और इन पर राहु की चौथी, छठवीं या सातवीं दृष्टि जा रही है तो गुरु आपके निर्बल हो जाते हैं, यानी कमज़ोर अवस्था में होते हैं। और देखिए, इस इस लग्न के हिसाब से अगर इसकी महादशा निकालते हैं पाँच वर्ष के लिए, यानी 2023 से लेकर 2028 के बीच में, तो इनके लिए गर्भधारण का सही महीना क्या बनेगा सूर्य और गुरु की महादशा के हिसाब से। जैसे आप यहाँ देखें 2023 में अंतिम के दोनों जो नवंबर दिसंबर के महीने ये अच्छे होंगे। 2024 में जनवरी, फरवरी, मई, जुलाई, अगस्त और नवंबर दिसंबर। 2025 में देखें तो फरवरी से मार्च, जून, जुलाई, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर। 26 में देखें तो अप्रैल, मई, अगस्त, सितंबर और नवंबर प्रभावशाली रहेगा। और 2027 में देखें तो जनवरी, मार्च, जून, जुलाई, नवंबर, दिसंबर। 28 में देखते हैं तो जनवरी, फरवरी, जुलाई, अगस्त, अक्टूबर, दिसंबर, यानी इनकी जो महादशा है, ये महादशा आपको बता रहे हैं। महादशा के हिसाब से जो इनके मित्र महीने हैं जिनमें आप प्रयोग कर सकते हैं, वो हमने आपको बताया है। बाकी इसके बीच के जो महीने बच रहे हैं वो आपके लिए स्त्री योग कारक महीने माने जाएंगे, यानी उनमें आप कन्या योग के लिए प्रयास कर सकते हैं। तो ये मतलब महादशा होती है, यानी इस गुरु की महादशा, सूर्य की महादशा, सूर्य लग्न में है तो अच्छा माना जाएगा। तो इसके हिसाब से अगर आप कोशिश करते हैं तो वो आपके लिए चांस अच्छा रहेगा। अब ये जो आपका प्रश्न होता है कि योग कब बनेगा, तो योग तभी बनता है जब आप इन महीनों के आ, इन महीनों का प्रयोग करते हैं। अब जैसे किसी डॉक्टर के पास आप जाइए और उससे पूछिए, डॉक्टर ने आपको बताया कि ये बीमारी आपके आपके अंदर है, अब आप उससे पूछें कि कब सही होगी ये बीमारी, तो डॉक्टर आपको यही उत्तर देगा कि जब आप इसकी ठीक ढंग से दवा कराएंगे। उसी प्रकार ये भी होता है, जैसे आप आ, ये प्रश्न करें कि योग कब बनेगा, तो जब तक आप इनके महीनों का प्रयोग या इनकी दशा स्थिति को सही नहीं करेंगे तब तक योग नहीं बनता है। तो इसीलिए पहले ये ज़रूरी होता है कि आप इसको देखें। जैसे गुरु आपके एक नंबर की गिनती में बन रहे हैं, पंच भाव में आपके सात नंबर की गिनती है, तो इसकी राशि हम यहाँ देखेंगे। जैसे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, सात, ये सात नंबर तुला राशि है। तुला राशि अगर आपके लग्न पंच भाव में है तो इसके हिसाब से आप यहाँ महीने देख सकते हैं। ये महीने तुला राशि के लिए गर्भ धारण के लिए योग बन रहे हैं, यानी ये सातवें नंबर की गिनती के हिसाब से आपको बता रहे हैं। यहाँ अगर कोई ग्रह स्थित होगा तो उस ग्रह की भी भूमिका देखी जाती है, उस ग्रह की दशा देखी जाती है। हमने यहाँ जैसे ग्यारहवें भाव में गुरु हैं तो इनकी महादशा देखी है और ये महादशा आपके लग्न पंच भाव से जो आ, मिलेगी तभी आ, ये योग आपके जीवन में प्राप्त होता है। तो आप हमारी बातों को कुछ हद तक समझ रहे होंगे। हालांकि देखिए, ये जो जानकारियाँ होती हैं थोड़ा सा सटीक रूप से देखने में, समझने में समय लगता है और किसी भी इस प्रकार की जानकारी के लिए मुख्य रूप से पति पत्नी की जन्मतिथि और शादी की तारीख यानी मैरिज ऑफ डेट जो होता है वो देखा जाता है। क्योंकि जैसे विवाह के बाद जब पति पत्नी गर्भधारण का प्लान करते हैं संतान के लिए, तो जब स्त्री की लग्न दशा यानी उस स्त्री के लिए लग्न में उस समय गुरु की दशा क्या थी जिस वर्ष में आपकी विवाह हुआ था, उसके हिसाब से वर्तमान समय की स्थिति के हिसाब से अभी तक उसके लिए कौन सी ग्रह स्थिति मतलब आई है, कौन सी गई है, ये भी देखा जाता है। तो उसके हिसाब से जानकारियाँ दी जाती है। और जैसे कुछ लोग बुद्धिजीवी हैं तो इस जानकारी से वो अपने लिए समझ सकते हैं। बाकी अगर व्यक्तिगत रूप से जानकारी चाहिए आपको तो व्हाट्सएप पर संपर्क आप कर सकते हैं।